हेलो दोस्तों, मेरा नाम Abhishek है। देखिएगा, पुरानी पेंशन को लेके एक अपडेट सामने आई है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए भारत सरकार ने एक प्लान सामने रखा है। देखिए, जो पिछले साल एक कमेटी बनी थी कि जो NPS है और OPS इसके बीच का जो हाइब्रिड मॉडल है जिसकी बात की जा रही थी, उस पर कमेटी बनी थी और उस कमेटी का जो रिपोर्ट है उसके अनुसार अभी न्यू गवर्नमेंट ने हाल ही में 50% तक जो पुरानी पेंशन है उसका प्रस्ताव जारी कर दिया है, मतलब उसकी सिफारिश की है। बाद में देखिए है क्या कि आंध्रा मॉडल ऑलरेडी आंध्र प्रदेश में लागू हो चुका है। मैंने कई सारे वीडियोज़ में आंध्रा मॉडल के बारे में बात किया है। आंध्रा मॉडल में और जो ये नई पेंशन योजना लागू हो रही है इसमें कोई भी अंतर नहीं है। मतलब ये जो ओल्ड पेंशन योजना और NPS का जो हाइब्रिड मॉडल है ये आंध्रा मॉडल ही है। तो मतलब पूरे देश में आंध्रा मॉडल को लाया जा रहा है। पहले जो आंध्रा मॉडल था उसमें जो बेस सैलरी है वो कम थी, 30-40% थी, फिर 50 किया गया। इसका DA जो है और DR है वो भी बढ़ता रहेगा, मतलब वो शामिल रहेगा। बाद में देखिए है क्या इसमें टोटल अंतर क्या है। जो हाइब्रिड मॉडल अभी प्रस्ताव लाया गया है इसमें जो आपका NPS का रुपये कट रहा है कॉर्पस का, वो कटना बंद नहीं होगा और इसका जो कॉर्पस रहेगा उसी से आपकी पेंशन निर्धारित होगी और इसमें जो आपका कंट्रीब्यूशन है वो आपको वापस रुपए नहीं मिलेगा। जब आप रिटायरमेंट टाइम पे अगर आप या VRS लेते हैं तो आपका जो NPS का पैसा है कॉर्पस का आपको मिल जाता है, तो इसका नहीं मिलेगा, बल्कि उसी से आपकी पेंशन डिसाइड होगी। तो बड़ी अपडेट है कि जो पुरानी पेंशन है उससे इतर 50% आपका DA मतलब बेस सैलरी मिलेगा लास्ट विड्रॉन सैलरी का। इस पर DA एंड DR भी लगेगा, मतलब DR लगेगा जो महंगाई राहत है। देखिए कि महंगाई भत्ता को अगर आप रिटायरमेंट के बाद लेते हैं तो उसे महंगाई राहत बोलते हैं, जो कि DA के बराबर ही रहता है। तो ये टोटल अपडेट है दोस्तों, ओवरऑल अपडेट है। और इसके अलावा जो पुरानी पेंशन है और ये वाली मॉडल है, इसमें केवल अंतर यही है कि आपका NPS का जो पैसा भी कट रहा है NPS वाले एम्प्लॉयज़ का, वो कटना जारी रहेगा। उसकी जगह पे आपको ये जो हाइब्रिड मॉडल की पेंशन है वो बस प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आपके अनुसार एक ऐसा प्लान है, आप बताइएगा। जितने भी स्टेट्स हैं वहाँ भी इन सबको लागू कर दिया जाएगा, जो कि मोस्टली बीजेपी रूल्ड स्टेट्स हैं, लाइक MP हो गया।